Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ जो है ग्रीन चिली का वीडियो शेयर करने वाली हूँ, यानी कि मैं ग्रीन चिली को किस तरीके से महीने भर के लिए स्टोर करके रखती हूँ। ये मैंने ऑलरेडी पहले से क्लीन करके रखा है, इसकी डंडी तोड़ के जो चिली की डंडी होती वो तोड़ के रखा था। ये टू एंड हाफ़ के जी है, यानी कि ढाई किलो हरी मिर्ची है। और अब हम लोग इसे पहले वॉश कर लेंगे। मैं आप लोगों को कंप्लीट तरीका बताऊंगी कि इसे हम लोग कैसे महीने या चार महीने या तीन महीने के लिए हम लोग कैसे स्टोर करके रख सकते हैं। सबसे पहले मैंने इसे आधा कर लिया है और आधा करने के बाद इतनी क्वांटिटी पहले हम लोग धो लेंगे, अच्छे से इसे वॉश कर लेंगे। इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे एक पानी से। वॉश करने के बाद में क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा थी तो इसीलिए मैंने इसे पहले आधा धो रही हूँ, उसके बाद में फिर आधा धो लेंगे बाद में। और इसे मैं चॉप करके रखूँगी, क्योंकि चॉप जो है वेजिटेबल जब भी हम लोग बनाते हैं, तरकारी वगैरह बनाते हैं, सब्ज़ी बनाते हैं, तो उसमें हम लोगों को चॉप चिलीज़ यूज़ में आती है। तो मैं पहले थोड़ा इसे चॉप करके रख दूँगी। तकरीबन एक किलो जितनी को मिर्ची को मैं चॉप करने जा रही हूँ। आपके पास जो भी चॉपिंग जार होगा या चॉपिंग मिक्सर होगा आप उसमें कर लीजिए। मैं यहाँ पे प्रोसेसर में कर रही हूँ तो वन टाइम में मेरा एक किलो पूरा ग्रीन चिली चॉप हो जाएगा। अच्छे से बारीक बारीक इसे हम लोग चॉप करके एक कंटेनर में भर के रख देंगे फ्रीज़र में। ये देख सकते हैं आप, फाइनली चॉप हो चुकी है बहुत ही अच्छे से। और ये जिस तरीके से ग्रीन है वैसे ही एज इट इज़ ग्रीन रहने वाली है। आप इसे कितने भी टाइम के लिए रख सकते हैं। हम लोग इसे एक अच्छे से कंटेनर में भर के रख देंगे। आपके पास जो भी इस तरीके का जार वगैरह होगा या डिब्बा होगा उसमें आप फिल कर दीजिए। ये एक किलो जितना है। आ, मेरे पास जैगरी का जो एक डब्बा रखा हुआ था खाली, तो मैंने उसमें फिल कर दिया है। इसे टैप करते जाएंगे ताकि ये अच्छे से नीचे तक पूरी सेट हो जाए। देख लीजिए, ये ऐसे ही ग्रीन रहेंगी। हम लोग इसे फ्रे इसमें फ्रीज़र में रख देंगे इसे। और अब जो है वन एंड हाफ़ के जी यानी कि एक किलो मिर्ची मैंने चॉप किया है। यहाँ पे अभी डेढ़ किलो मिर्ची मैं वापस से इसे वॉश कर रही हूँ जो बची हुई थी। इसी में पूरी ऐड करके इसे भी मुझे क्लीन कर लेना है धो के। इसे फटाफट से धो लेंगे हम लोग। पानी इसका ड्रेन कर लेंगे।
अब जो हमने मिर्ची चॉप करके रखा था तो वो मैंने फ्रीज़र में सेट कर दी थी और जो बची हुई मिर्ची थी उसको मैंने धो के सूखने के लिए फैला दी थी। दूसरे दिन के मॉर्निंग में मैंने ये वीडियो शूट किया था। आप देख सकते हैं ये अच्छे से सेट हो चुकी है। चम्मच से हम लोग इजीली इसे निकाल सकते हैं, ये क्योंकि अब कंप्लीट बर्फ़ नहीं बनती है। इजीली हम लोग रख सकते हैं और देख सकते हैं अब दूसरे दिन भी मिर्ची हरी के हरी है, बिल्कुल भी इसका कलर भी नहीं चेंज हुआ है, ना ही हम लोगों ने कोई स्टोर करने के लिए प्रिजर्वेटिव कोई केमिकल का यूज़ किया है। घर में ऑर्गेनिक और फ्रेश फ्रेश ये मसाले बना के आप महीनों तक रख सकते हैं लॉन्ग टाइम के लिए। लहसुन का वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ तो मैंने गार्लिक को भी किस तरीके से टाइम तक के स्टोर करते हैं वो कंप्लीट आपको वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगी। चॉप गार्लिक और गार्लिक पेस्ट मैंने बना के रखा है और ये देख लीजिए, गार्लिक और ग्रीन चिली रेडी हो गई है। अब जो हमने मिर्चियाँ धोए थे, जो कल मैंने सूखने रखी थी, मिर्ची को वॉश करके मैंने उसे रात में ही सूखने रख दी थी, जो कि अब उसे मैं पेस्ट बनाऊंगी। यहाँ पे मैंने एक कपड़े में Green chillies को रख दिया था और दूसरे दिन अब मॉर्निंग में मैंने इसे देखा है तो ये पूरी अच्छे से ड्राई हो गई है। वन एंड हाफ़ के जी जितनी इसकी क्वांटिटी है तो अभी हम लोग इसको पेस्ट बनाना है तो जल्दी से हम लोग इसे पेस्ट के लिए मिक्सी की जार में डाल देते हैं। यहाँ पे मैंने मिक्सी की जार में डाल दिया है मिर्ची को। अच्छा फुल हम लोग इसे भर के डालेंगे क्योंकि वो पीसने के बाद क्वांटिटी थोड़ी नीचे हो जाएगी। इसमें तीन चम्मच जो है नमक डालना है और विनेगर ऐड करेंगे तकरीबन थ्री टीस्पून और थोड़ा सा पानी डाल के इसे पीसना है। ज़्यादा पानी नहीं डालना है ताकि एकदम गीली गीली हो जाए। अगर ज़्यादा पानी डालेंगे तो बर्फ़ जो जमता है जब मिर्ची सेट होती है तो बहुत टाइट हो जाएगा क्योंकि पानी पूरा बर्फ़ हो जाएगा। देख सकते हैं आप इसका थिकनेस। Green चिली मैंने पीस लिया है। इसे अभी हम लोग सेट कर लेंगे। मेरे पास यहाँ पे एग का ट्रे था तो अच्छा इसका मतलब साइज़ ज़्यादा है ये ट्रे का, इसलिए मैं इस ट्रे में ही इसे सेट करूँगी। और जो आइस वाली ट्रे होती है वो काफ़ी छोटी छोटे क्यूब्स होते हैं, तो मेरे लिए ये परफेक्ट है। आपको जो भी कन्वीनियंट रहे आप वैसी आइस ट्रे में उसे सेट कर सकते हैं मसालों को। इसमें अच्छी ज़्यादा क्वांटिटी आती है तो मैंने इसीलिए एग का ट्रे लिया है इसको सेट करने के लिए। इसी तरीके से बाकी बची हुई मिर्चियाँ भी मैं पूरी पीस लूँगी। सेम प्रोसेस, थोड़ा सा विनेगर अप्रॉक्स थ्री टीस्पून यानी कि तीन चम्मच हमें विनेगर डालना है और तीन चम्मच हम लोग जो है सॉल्ट ऐड करेंगे। जब भी हम खाने में चिलीज़ का इस्तेमाल करेंगे तो खाने में थोड़ा नमक कम यूज़ करेंगे क्योंकि हम लोग विनेगर और सॉल्ट इसमें डाल के हम लोग मसाला पीस के रख रहे हैं।
इसे भी सेम पीस लेंगे और जो एग की ट्रे थी मैं उसी में ही सेट करूँगी क्योंकि एग्स के लिए मुझे ट्रे यूज़ में नहीं आती है, मेरे पास ये एक्स्ट्रा ट्रे है। इसलिए मैं ये ट्रे को जो है मसालों के लिए यूज़ करती हूँ और ये ट्रे एग्स का साइज़ जो है उस हिसाब से क्वांटिटी भी इसमें अच्छी ज़्यादा आ जाती है मसालों की, इसलिए मैं ये ट्रे यूज़ करती हूँ। आप चाहे तो आइस वाली ट्रे भी यूज़ कर सकते हैं। ये नेक्स्ट मॉर्निंग में मैंने वापस से वीडियो शूट किया था जब अच्छे से मसाला सेट हो चुका था। दोनों ट्रे आप देख सकते हैं, अच्छे से मसाला सेट हो गया। ये तकरीबन डेढ़ किलो जितनी क्वांटिटी है जो कि दो ट्रे में ही आ गई है, पूरी मिर्चियाँ पिसी हुई। इसका कलर भी आप देख सकते हैं, पूरा ग्रीन की ग्रीन है, बिल्कुल भी कल मिर्चियाँ काली नहीं हुई है और ना ही इसका कलर चेंज हुआ है। ये सेम ऐसे ही सेम टेक्सचर में ये तीन से चार महीने तक के आप रख सकते हैं फ्रीज़र में स्टोर करके। और मैं अब आपको इसको कट करके दिखाऊंगी कि आप अपनी क्वांटिटी के अंदाज मतलब अंदाजे से आप अपना जितना आपको इस्तेमाल करना है उतना आप इजीली छुरी से या स्पून से कट करके ले सकते हैं। इजीली कट हो जाता है ये। जितनी आपको क्वांटिटी यूज़ में आएगी कुकिंग के लिए आप उतना इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से मैं पीसेस कर लूँगी, अच्छे बड़े बड़े क्यूब्स ये कट होएंगे क्योंकि दो ट्रे में ही मेरा एक की जो साइज़ होती है वो बड़ी होती है, इसीलिए दो ट्रे में इतना मसाला इनफ हो जाता है, तो मैं एक की इसीलिए ट्रे यूज़ करती हूँ। आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े क्यूब्स है, साइज़ भी अच्छा है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। जितना हो सके अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और देख लीजिए अंडे के शेप में कितनी अच्छी लग रही, बहुत क्यूट शेप आया है इसका। इस मसालों को अब मैं स्टोर कर दूंगी फ्रिज में। तकरीबन तीन से चार महीने तक के आराम से ये मसाले चल जाते हैं। बाकी भी वीडियोस मैंने अपलोड किया है लहसुन का, चटनी का और Ramzan का प्रिपरेशन, तो आप विज़िट कर सकते हैं मेरे चैनल पे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।